Hello aspirants, I welcome you all at Achievers Academy platform. आज के सेशन में मैं आपको एक जानकारी देना चाह रही हूँ। देखो, बहुत सारे एस्पिरेंट्स मुझे कॉल कर रहे हैं, बहुत सारे एस्पिरेंट्स को डाउट है स्क्रीनिंग और नेट के बारे में। तो मैं आप लोगों को ये बताना चाह रही हूँ कि जो जो अभी HTET का आप लोगों का पेपर होगा, हुआ होगा पॉलिटिकल साइंस का, बहुत सारे एस्पिरेंट का पहले भी HTET क्लियर था, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने अब इस बार भी क्लियर किया है, तो अब उनका स्क्रीनिंग का एग्जाम है और साथ में लगभग जुलाई के आसपास जो है आपका UGC Net का भी एग्जाम होगा पॉलिटिकल साइंस का। तो जो ये स्क्रीनिंग का एग्जाम है या नेट का एग्जाम है, देखो नेट का अपने पास सिलेबस है, कंप्लीट सिलेबस है नेट का, लेकिन स्क्रीनिंग का एचपीएससी ने कोई भी अभी तक सिलेबस जारी नहीं किया है। तो अगर हम स्मार्ट तरीके से भी अगर सोचें इस बात को, तो नेट से बढ़ के तो पेपर में नहीं आएगा। तो मैं उन सभी स्टूडेंट्स को जो HTET स्क्रीनिंग की तैयारी कर रहे हैं उनको यही सलाह दूंगी, चाहे आप मुझसे पढ़ रहे हो या आप कहीं से भी पढ़ रहे हो या आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो, तो स्क्रीनिंग के एग्जाम में आप लोगों को नेट की ही तैयारी करनी होगी, तभी आपका पेपर क्लियर होगा। क्योंकि एचपीएससी जो है वो एक सब्जेक्ट डोमिनेशन वाला पेपर बनाएगी। सीधी सी बात है, एचएसएससी पेपर लेता तो बात और थी, हमारे पास बहुत सारे, हम पीछे का पेपर का एनालिसिस करके भी ये जायज़ा ले सकते थे कि क्या कुछ आ सकता है क्या कुछ नहीं। तो एचपीएससी जो है उसने अभी तक कोई सिलेबस तो दिया नहीं है। तो मैं यही राय दूंगी सभी को, जितने भी स्टूडेंट स्क्रीनिंग की तैयारी कर रहे हैं वो नेट की तैयारी करें। नेट के अंदर दस यूनिट है, जिसको नहीं पता YouTube पे ही मुझे मेरी जो वीडियो है वो पूरे सिलेबस की आप लोगों को मिल जाएगी, अचीवर एकेडमी में ही PGT political science syllabus discussion के नाम से आपको वीडियो मिल जाएगी, जिसके अंदर कंप्लीट टेन यूनिट्स का जिक्र मैंने किया हुआ है। ठीक है, तो HTET के बाद जो स्क्रीनिंग की तैयारी है और जो नेट की तैयारी है, दोनों की तैयारी बिल्कुल कॉमन है। स्क्रीनिंग में आपको कंप्लीट हंड्रेड परसेंट नेट को ही प्रिपेयर करना पड़ेगा। अब रही बात बैच की, बैच कहाँ से मिलेगा, कैसे मिलेगा, बैच चल रहा है या नहीं चल रहा है, तो देखो मैं बिल्कुल आपको क्लियर क्लियर ये बात बता रही हूँ कि मैं स्क्रीनिंग और नेट का एक कॉमन ही बैच चला रही हूँ, क्योंकि सिलेबस बिल्कुल कॉमन है। ठीक है, अब जो स्टूडेंट्स मुझसे पहले या जिनने भी मेरे HTET के अंदर तैयारी की है, वहां पे आपने देखा होगा जितने भी टॉपिक्स हमने किए हैं वो नेट लेवल के ही किए हैं। ठीक है, मतलब हमने नेट को ही कंसीडर करके किए हैं, जिसके अंदर हमने HTET के लिए जितनी भी वीडियोस कवर कर ली हैं, अब जितनी भी रिमेनिंग वीडियोस हैं अब वो स्क्रीनिंग के लिए जो है वो आप लोगों को मिलेगी। ठीक है, या मैं कह दूं वो नेट के लिए आपको वो वीडियोस जो है वो मिलेंगी। मतलब अब जितनी भी अपकमिंग वीडियोस आएंगी वो तो होंगी हमारी लाइव। कोई बच्चा अगर एनरोल कर रहा है ठीक है, वो तो होंगी लाइव, और जितनी पहले वीडियो हो चुकी हैं वो आपको रिकॉर्डेड मिलेंगी। अब जो भी बच्चा जो नए इस कोर्स के अंदर एनरोल कर रहा है या करेगा या करने की सोच रहा है, उसके लिए मैं ये जानकारी देना चाह रही हूँ कि जो HTET की तैयारी के दौरान हमने तैयारी की थी वो मिलेगा आपको रिकॉर्डेड, ठीक है। और जितनी भी अभी बचा हुआ सिलेबस है, काफ़ी मोर देन 50% सिलेबस ऐसा है जो नेट में आएगा और जिसकी हमें अभी वीडियोस बनानी है, या स्क्रीनिंग में भी आएगा जिसकी अभी हमें वीडियोस करनी है, जिसके अभी हमें लेक्चर्स करने हैं, तो वो सारे लेक्चर्स जो हैं वो बिल्कुल लाइव आप लोगों को मैं पढ़ाऊंगी, ठीक है। तो रिकॉर्डेड कौन सा मिलेगा जो ऑलरेडी हो चुका है HTET की तैयारी के दौरान, और अब लाइव कौन सा मिलेगा जो स्क्रीनिंग और नेट का जो बैच के लिए, मतलब स्क्रीनिंग और नेट के लिए जो क्लासेस मैं इसी बैच में ऐड करूंगी वो आपको लाइव मिलेगा, ठीक है। तो जो बच्चे एनरोल करना चाहते हैं स्क्रीनिंग के लिए या UGC Net के लिए, स्क्रीनिंग के लिए या UGC Net के लिए, क्योंकि सिलेबस सेम है, तो जो Achievers Academy app पे मेरा ऑनगोइंग बैच चल रहा है आप लोगों को उसी में ही एनरोल कर लेना है, ठीक है। अब रहती है डाउट्स की बातें। मैम ये तो रिकॉर्डेड है, हमको अगर कोई डाउट आया तो हम कैसे पूछेंगे? उसके लिए जितने भी सब्जेक्ट्स हमारे Achievers Academy पे आप लोगों को कराए जाते हैं, हर सब्जेक्ट का अलग से Telegram लिंक मिलता है और आप अपने टीचर से बात कर सकते हैं। कोई व्हाट्सएप पे आपके डाउट्स ले लेता है, कोई फ़ोन पे आपके डाउट ले लेता है, कोई Telegram पे आपके डाउट ले लेता है। तो ऐसा नहीं है कि जो क्लासेस रिकॉर्डेड हो चुकी हैं और उसको, उसके अंदर अगर आपको कोई डाउट आ रहा है तो वो भी डाउट्स मैं क्लियर करूंगी, और लाइव के दौरान तो आप डाउट्स पूछ ही सकते हैं, ठीक है। तो ये मैं बताना चाह रही थी कि जितने भी स्टूडेंट्स स्क्रीनिंग या नेट की तैयारी के लिए अभी बैच को लेना चाहते हो, आपको यही वाला बैच लेना है जो HTET का चल रहा है। जितनी वीडियोस रिकॉर्डेड हैं वो रिकॉर्डेड हैं। अब जितनी भी, मतलब मोर देन 50% सिलेबस जो अब होगा वो अब लाइव में होगा, जो नेट के लिए और स्क्रीनिंग के लिए दोनों के लिए। मतलब कुल मिला के बात ये है कि UGC Net के लिए पूरी की पूरी 10 यूनिट्स आप लोगों को मिलेंगी, ठीक है। So thank you so much, take care, bye bye.
गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, कैसे हो सभी? मेरी आवाज़ आ रही है क्या? एक बार बता दीजिए मुझे, मेरी आवाज़ आ रही है आप लोगों को? ऑडियो वीडियो में कोई दिक्कत है तो बताइए। गुड इवनिंग। तो एक नया सफ़र शुरू कर रहे हैं, तो बिल्कुल जोश के साथ, जो भी पहले की परेशानियां रही है सबको मद्देनज़र रखते हुए एक नई क्लास शुरू कर रहे हैं। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो टॉपिक जो है हमारे बिल्कुल अनटच्ड थे पहले, उनको शुरू कर रहे हैं, ठीक है। तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन बिल्कुल ज़ीरो से पूरा हाई लेवल तक का करेंगे। और इसके अंदर सबसे पहले देखो, आपको सिलेबस कल मैंने आपको बताया ही था कि क्या-क्या करेंगे हम लोग। तो आज की क्लास में अपने को क्या करना है, एक तो वुड्रो विल्सन करने हैं, ठीक है, और हेनरी फेयोल करेंगे। आज की क्लास में हम अभी दो थिंकर हम लोग करेंगे। तो सबसे पहले जो थिंकर रहने वाले हैं उनका नाम है वुड्रो विल्सन। अब जैसे जैसे थिंकर करेंगे हम लोग, थिंकर्स के अंदर ही इनके मॉडल कवर हो जाएंगे और इन्होंने कैसे कैसे बताया है कि जो पॉलिटिकल, जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, लोक प्रशासन है, वो किस तरीके से इवोल्यूशन हुआ है, उसका उद्भव कैसे हुआ है लोक प्रशासन का। हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम दोनों के अंदर आपको नोट्स दिखेंगे, ठीक है। हर एक लाइन आपको दोनों मीडियम के अंदर आपको दिखाई भी दे रही होगी। मैं एक बार वो खोल लूँ, बोर्ड खोल लूँ, हाँ जी। तो आपको ये पता है, सबसे पहले तो हम लोग पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ रहे हैं। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन होता क्या है, लोक प्रशासन होता क्या है, है ना। जो आईएएस ऑफिसर बनते हैं वो कौन होते हैं, वो एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं। वो कौन होते हैं, वो एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं, यानी कि प्रशासन के लोग होते हैं। कहता है ना, यहाँ का प्रशासन अच्छा नहीं है, वहां का प्रशासन अच्छा नहीं है। लोक प्रशासन यानी लोगों को प्रशासित करना।
लोगों को कंट्रोल करना, लोगों को एडमिनिस्टर करना। मैं आपकी क्लास की एडमिनिस्ट्रेटर हूँ, ठीक है। मैंने क्या कहा, मैं क्लास एडमिनिस्ट्रेटर हूँ, जो सब लोगों को, पूरे भारत के लोगों को एडमिनिस्टर कर रहे हैं, लाइक हमारे मोदी जी, है ना, प्रधानमंत्री, president, finance minister, IAS officer, IPS officer, कोई छोटे से छोटे दरोगा से लेके, कोई छोटे से छोटे कांस्टेबल से लेके हाई लेवल का किस तरीके से मैनेजमेंट चलता है, किस तरीके से बेहतरीन तरीके से सरकार जो है अपनी दुनिया, अपने देश को कंट्रोल कर सकती है, देश के लोगों की जरूरतों को पूरा कर सकती है और उनके ऊपर नियंत्रण कर सकती है, कैसे लॉ एंड ऑर्डर को मैनेजमेंट किया जाता है, इसको पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, लोक प्रशासन कहते हैं। अब अलग-अलग थिंकर ने अलग-अलग परिभाषा दी है लोक प्रशासन की। कोई कहता है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ये होता है, कोई कहता है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन वो होता है, पर सबसे पहले वो कौन सा इंसान था जिसने ये सोचने पे मजबूर कर दिया कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन एक अलग ही फील्ड है जिसके बारे में स्टडी करना चाहिए। कौन था वो थिंकर जिसने ये सबको सोचने पे मजबूर कर दिया कि जिस तरीके से आप इतना विशाल पॉलिटिकल साइंस पढ़ते हो, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, लोक प्रशासन भी एक ऐसी चीज है जिसके अंदर बहुत सारे मॉडल्स, बहुत सारे तरीके डेवलप हो सकते हैं सरकार के बीच में और लोगों के बीच में एक संबंध बनाने के लिए। वो थे वुड्रो विल्सन। वुड्रो विल्सन जो यूएसए के ट्वेंटी एट्थ राष्ट्रपति थे, ट्वेंटी एट्थ प्रेसिडेंट जो थे यूएसए के, जिनका नाम था वुड्रो विल्सन, उन्होंने सबसे पहले ये आइडिया दिया कि हम लोगों को पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन नाम का एक अलग फील्ड बनाना चाहिए, लोक प्रशासन नाम का एक अलग फील्ड बनाना चाहिए जिसके बारे में डीप स्टडी की जरूरत है। और इसी वजह से वुड्रो विल्सन को जनक कहते हैं, यानी लोक प्रशासन का फादर कहते हैं, लोक प्रशासन का जनक कहते हैं, जो ट्वेंटी एट्थ प्रेसिडेंट भी रहे हैं वुड्रो विल्सन के, यानी खुद भी एक एडमिनिस्ट्रेटर रहे हैं, ठीक है, खुद भी एक एडमिनिस्ट्रेटर रहे हैं। तो इस वुड्रो विल्सन ने किस तरीके से इस सब्जेक्ट की शुरुआत की? आपने भी कभी तो अपनी जिंदगी में पॉलिटिकल साइंस के बारे में शुरुआत तो की होगी ना भाई। पहले बीए किया तुमने, फिर एमए में पॉलिटिकल साइंस लिया, फिर तुमने सोचा हम HTET देंगे, फिर तुम सोच रहे हो कि बीएड की जरूरत है, एक पूरे सीरीज में काम किया ना आपने। उसी तरीके से इस वुड्रो विल्सन की लाइफ कैसी रही है, वुड्रो विल्सन ने किस तरीके से सारे काम करने की सोची, उसके बारे में इस क्लास में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इसके बारे में सारे की फैक्ट्स के बारे में हम लोग जान लेंगे कि जो वुड्रो विल्सन है, आप उनकी शक्ल देख सकते हो, ये वुड्रो विल्सन आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। ये ट्वेंटी एट्थ प्रेसिडेंट रहे हैं, अट्ठाईसवें यूएस के प्रेसिडेंट रहे हैं और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के फादर यानी लोक प्रशासन के जनक के रूप में किसको जानते हैं, वुड्रो विल्सन को जानते हैं, ठीक है। ये वो पहले व्यक्ति हैं जिसने लोक प्रशासन की नींव रखी अनुशासन के तौर पे। अनुशासन का मतलब है यहाँ पे कि अलग से आप स्टडी कर सकते हो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की। ये वो पहले व्यक्ति थे जिसने ये कहा कि हमें लोक प्रशासन की अलग से स्टडी करनी चाहिए, एक अलग डिसिप्लिन है, ये एक अलग फील्ड है, इसका अलग से स्टडी होना चाहिए पॉलिटिक्स से, ठीक है। तो ये वुड्रो विल्सन थे। इनकी सबसे इंपॉर्टेंट बुक जो पेपर में अक्सर पूछी जाती है उसका नाम है, इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्क का नाम है द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। क्या नाम है इनकी बुक का? द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, जो 1887 में पब्लिश होती है। अब इस बुक को पब्लिश कराने में भी इसको बहुत मेहनत करनी पड़ी।
अब क्योंकि अभी तक कोई जानता ही नहीं था कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन एक अलग फील्ड हो सकता है, अगर कोई जानता होता तब तो भाई फिर भी हमको समझ आता भाई पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बात कर रहा है। अब पता ही नहीं बंदा बात किसके बारे में कर रहा है, कोई नई ही चीज खोज के लाया है। तो जो ये वुड्रो विल्सन थे उनको ये अपना ये जो एसे है, ये इनका एसे था स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, बाद में ये जाके कहीं बुक छपी है। ये जो एसे है ये प्रकाशित करने में, ये पब्लिश करने में ही इनको बहुत मेहनत करनी पड़ी। इस बुक को पब्लिश करने के लिए इन्हें क्या करना पड़ा, इनको तीन ड्राफ्ट तैयार करने पड़े। वो कौन-कौन से तीन ड्राफ्ट हैं उनको समझेंगे, पर इनके अदर वर्क के बारे में भी जानो, इनकी और कौन-कौन सी किताबें हैं। एक तो हो गई स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन जो 1887 में आई, दूसरी आई कांग्रेशनल गवर्नमेंट, दूसरी बुक है इनकी कांग्रेशनल गवर्नमेंट। याद कैसे रखेंगे, यूएस के अंदर संसद को कांग्रेस कहते हैं और ये यूएस के ही प्रेसिडेंट रहे हैं, तो हमने नाम क्या दे दिया, द कांग्रेशनल गवर्नमेंट 1885 में। फिर द स्टेट 1889 में, डिवीजन एंड रीयूनियन 1829, ये 1889 की बात है, डिवीजन एंड रीयूनियन, ठीक है। An old master and other political essay ये 1896 में लिखी, और न्यू मीनिंग ऑफ गवर्नमेंट 1912 में लिखी। ये किताबें जो है ये सारी की सारी किताबें वुड्रो विल्सन की है जो हमें याद रखनी पड़ेंगी, ठीक है। Congressional government, the state, state कैसे याद रखोगे, यूनाइटेड स्टेट्स होता है ना, United States, United States of America, USA के प्रेसिडेंट है, तो नाम क्या दे दिया, द स्टेट्स, ठीक है। फिर वहां पे ना डिवीजन ऑफ पावर बहुत रहता है अमेरिका के अंदर, सेपरेशन ऑफ पावर जबरदस्त है, यानी डिवीजन ऑफ पावर जबरदस्त है, तो आप इससे ये भी याद रख लोगे डिवीजन एंड रीयूनियन, ठीक है। और यूएसए बहुत ज्यादा पुराना देश तो नहीं है, लेकिन वहां के जो ये थिंकर्स लोग हैं बहुत पुराने मास्टर हैं, कि जैसे आप मानो कि अमेरिका का कोई व्यक्ति जो है आपको कुछ पढ़ा रहा है, वो मास्टर है आपका, ठीक है। तो नाम क्या कर दिया, the old master and political essay. और न्यू मीनिंग ऑफ गवर्नमेंट, उस मास्टर ने क्या बताया कि देखो गवर्नमेंट का नया मीनिंग निकलता है, तो ऐसे याद रख लेंगे न्यू मीनिंग ऑफ गवर्नमेंट, ये 1912 में वुड्रो विल्सन ने ये बुक जो है वो बताई, ठीक है। आ, हाँ जी, हाँ जी अहमद, उसका भी ये टॉपिक रहने वाला है। इसके बाद, इसके बाद अब मैंने क्या कहा कि जो ये बुक है, कौन सी बुक है ये, द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, इसको प्रकाशित करने में इसको बेचारे को बहुत दिन रात एक करने पड़े। इसके लिए इसने तीन ड्राफ्ट तैयार किए। उन तीन ड्राफ्ट्स के क्या नाम थे? सबसे पहले इसने एक नोट्स ऑन एडमिनिस्ट्रेशन नाम का एक ड्राफ्ट, यानी कि दो चार पन्ने इसने लोगों को लिख के बताया कि देखो एडमिनिस्ट्रेशन ये होता है। फिर उसके बाद इसने एक और ड्राफ्ट तैयार किया जिसका नाम था द आर्ट ऑफ गवर्नमेंट। उन दो चार पेजेस के अंदर इसने ये बताया कि गवर्नमेंट का क्या आर्ट होता है, गवर्नमेंट कैसे सब चीजों को कंट्रोल करती है, द आर्ट ऑफ गवर्नमेंट। और तीसरा जो इसने फाइनली जो एसे अपना प्रकाशित करवाया उसका नाम फिर फाइनली निकल के आया द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। अभी बुक नहीं छपी थी, अभी ये सिर्फ एसे बना था।
अब ये एसे जो है वुड्रो विल्सन ने सबसे पहले कहां पढ़ के सुनाया, कहां रिप्रेजेंट किया, उसका नाम है historical and political science association. ये एक संघ हो रहा था जिसका नाम था historical and political science association, Ithaca New York के अंदर ये एक संघ हो रहा था, ठीक है, एक एसोसिएशन हो रहा था जहां पे इसने अपना ये जो एसे है वो पब्लिश किया। जब इसकी बातें पढ़ी, जब इसके बारे में लोगों ने समझा कि क्या होता है एडमिनिस्ट्रेशन, वुड्रो विल्सन ने सबको समझाया कि ये होता है एडमिनिस्ट्रेशन, उस केस में फिर क्या हुआ कि लोगों को समझ आने लगा कि सच में पबेड एक अलग फील्ड हो सकता है। और इसका जो ये एसे था इसको बुक के रूप में पब्लिश कर दिया 1887 में। सबसे पहले ये पब्लिश भी कहाँ हुआ था, पॉलिटिकल साइंस क्वार्टरली नाम की एक मैगजीन थी, उसके साथ इसको पब्लिश किया गया 1887 में, ठीक है। तो ये इस तरीके से इसका पूरा सफर तय हुआ। आपको याद रखना है कि ये जो ड्राफ्ट्स अगर पूछ लिए जाएं, notes on administration, the art of government, और फाइनली उसका एसे आता है द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, जो इसका सबसे इंपॉर्टेंट वर्क भी भविष्य में जाके बन गया। अब इसके बाद, अब इसकी बुक कितनी इंपॉर्टेंट है इसके बारे में बाकी थिंकर्स ने बताया कि इसकी बुक कितनी इंपॉर्टेंट है। देखो दो थिंकर हैं जिनकी कोटेशन पेपर में अक्सर पूछ लेते हैं, एक का नाम है लुइस ब्राउनलो और एक का नाम है हेनरी ब्रैगडन। हेनरी ब्रैगडन ने क्या कहा, हेनरी ब्रैगडन ने कहा कि इसका जो ये एसे है ना, ये माइन ऑफ विजडम है। माइन मतलब खान, मतलब ज्ञान की खान है। अगर पेपर में कोई पूछ ले कि किसने इसकी बुक को, किसने स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन को ज्ञान की खान कहा है, माइन ऑफ विजडम कहा है, तो आप बताओगे हेनरी ब्रैगडन ने। किसने? हेनरी ब्रैगडन ने, ठीक है। और दूसरा किसने, यानी लुई, लुई ब्रानलो ने इसकी बुक के बारे में क्या कहा, लुई ब्रानलो ने यह कहा कि कोई भी व्यक्ति जो भविष्य में या वर्तमान में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ना चाहता है उसको जरूर इसका ये एसे या इसकी ये बुक बार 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 पढ़नी चाहिए। मतलब इतनी इंपॉर्टेंट बुक इन लोगों को इसकी लगी कि लोक प्रशासन की कला और विज्ञान दोनों में रुचि रखने वाले प्रत्येक व्यक्ति को बार-बार इस बुक को पढ़ने की आवश्यकता है। ये बात किसने कही इसके बारे में? ब्राउन लो ने कही। और इधर हेनरी ब्रैगडन ने इसकी बुक को कहा माइन ऑफ विजडम, यानी कि ज्ञान की खान है, इसकी जो बुक है वो ज्ञान की खान है। तो पेपर में ये बात पूछी जा सकती है कि ये स्टेटमेंट्स किसने दी हैं, ठीक है, ठीक है जी। अब आगे बढ़ते हैं, कोटेशन हमको याद रखनी है। अब इन पे बेस्ड क्वेश्चंस भी हैं, जैसे ही लेक्चर खत्म होगा उसके बाद प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी हैं कुछ, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। वुड्रो विल्सन, अब वुड्रो विल्सन से पूछा कि भैया तू बता, तू तो सबसे मतलब तेरे को तो पिता कह रहे हैं एडमिनिस्ट्रेशन का, तू तो जनक है एडमिनिस्ट्रेशन का, तूने ही तो एडमिनिस्ट्रेशन बनाया है, तू बता कि लोक प्रशासन होता क्या है, प्रशासन कहते किसको है, एडमिनिस्ट्रेशन कैसे कहते किसको है। वुड्रो विल्सन का जवाब था कि सरकार किस तरीके से काम करती है, सरकार की अलग-अलग ब्रांचेज एक दूसरे से कैसे कोऑर्डिनेट करती है, सरकार की क्रियाएं कैसी है, सरकार की एक्टिविटी कैसी है, उन सब चीजों को समझना ही प्रशासन है। देखो इसने क्या डेफिनेशन दी, इसने कहा कि ये एक स्पष्ट हिस्सा है, गवर्नमेंट का एक पार्ट है, एडमिनिस्ट्रेशन गवर्नमेंट का एक पार्ट है। अगर कोई कभी स्टेटमेंट बन जाए कि इनमें से कौन वुड्रो विल्सन का कथन नहीं है, तो याद रखना उसने ये कहा कि प्रशासन सरकार का हिस्सा है। दूसरा, प्रशासन क्या बताता है कि सरकार कार्यवाही में है, मतलब सरकार के कार्य क्या है, सरकार क्या-क्या कार्यवाही करती है, उसको समझना एडमिनिस्ट्रेशन कहलाता है। यह सरकार की, इट इज द एग्जीक्यूटिव, यानी सरकार की कार्यपालिका, मंत्री परिषद हो गए, प्रधानमंत्री हो गए, राष्ट्रपति हो गए, ये कौन है, आईएएस ऑफिसर हो गए, कार्यपालिका के अंदर ही आते हैं। मतलब जो प्रशासन है वो सरकार की कार्यपालिका कहलाती है, सरकार का संचालन करती है, यानी सरकार का ऑपरेशन करती है, किस तरीके से क्या काम करेंगे, और इस सारी कार्यवाही को आप निश्चित रूप से देख सकते हो। हम देख सकते हैं ना कि मोदी जी ने कोई स्कीम लागू की है, हम देख सकते हैं कि राष्ट्रपति ने ये किया, हम देख सकते हैं फला मंत्री ने ये भाषण दिया या फला मंत्री ने ये एक्शन लिया, आईएएस ऑफिसर ने यहाँ ये करवा दिया। ये सब क्या है? ये सब ही तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है। जैसे आपके एरिया के अंदर भी आईएएस ऑफिसर ने आके क्या कह दिया, भाई यहाँ से सारी जो, अ, गाड़ियाँ हैं वो हटा लो, दिवाली का मौसम है, सड़कें जो हैं थोड़ी भीड़ भाड़ वाले इलाके के अंदर क्या करते हैं, जो भी बगल में वो पटरी सी लगा के बैठते हैं अपना सामान बेचने के लिए, आईएएस ऑफिसर आता है और उसको वहाँ से हटा देता है। क्यों किया उसने ऐसा? क्योंकि आप लोग प्रशासित रह सके, आप लोग फ्रीडम से सारी, मतलब बिना किसी दिक्कत के आप लोग परचेजिंग कर सके। फेस्टिव सीजन है, भीड़ भाड़ होने वाली है, तो उसने कार्यवाही कर दी, उसने एक एक्शन कर दिया। किसने? कार्यपालिका ने एक एक्शन कर दिया। किसने? एग्जीक्यूटिव ने एक एक्शन कर दिया। तो इसने क्या कहा कि यह सरकार का हिस्सा है, गवर्नमेंट काम कैसे कर रही है, सरकार कार्यवाही कैसे कर रही है, उसको कह रहे हैं। सरकार की कार्यपालिका ही एडमिनिस्ट्रेशन कहलाती है। सरकार का संचालन कैसे हो रहा है, ये एक दृश्य पक्ष है, यानी ये एक विजिबल साइड है गवर्नमेंट की, आप गवर्नमेंट को देख सकते हो, ठीक है। और ये निश्चित रूप से सरकार जितना ही पुराना है, जब से सरकार आई है तब से ही एडमिनिस्ट्रेशन आया है। ये सारी बातें जो है वो वुड्रो विल्सन ने कही, ठीक है। ये इसने डेफिनेशन दी, तो ये डेफिनेशन पूछी जा सकती है पेपर में। इसके बाद अब इससे पूछा कि ठीक है भैया हम समझ गए कि कौन होता है, क्या होता है एडमिनिस्ट्रेशन, हम समझ गए, पर तो यूँ बता कि इसके पढ़ने की जरूरत क्या है, इसकी स्टडी की जरूरत क्या है। सरकार देखना है, हम सरकार को देख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, कि सरकार को देखना है, हम सरकार को देख लेंगे, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। तो इसकी जरूरत क्या पड़ी? What is the need for the scientific study of government? Government की इतनी ज्यादा डीप में पढ़ाई करने की जरूरत क्या है? तो इसने क्या जवाब दिया? इसने जवाब दिया कि देखो भाई, जितनी ज्यादा जटिल ये समाज बनता जाएगा, ये समाज जितना ज्यादा जटिल बनता जाएगा, फॉर एग्जाम्पल आपकी क्लास में दो स्टूडेंट हैं, आपकी क्लास में दो स्टूडेंट है, आपको परेशानी की दिक्कत ही नहीं होगी, आपको कोई दिक्कत नहीं है उनको मैनेज करने में। वो कह रहे हैं टेस्ट लो, आप टेस्ट लो लोगे। वो उन्होंने कहा मैडम हमें ये वाला चैप्टर करा दो, आप करवा दोगे। मैडम हमको ऐसे करवा दो, आप करवा दोगे। लेकिन अब यही क्लास में दो हजार स्टूडेंट हो, जिसमें से पचास बच्चे कुछ कह रहे हैं, पचास बच्चे कुछ कह रहे हैं, पचास कुछ कह रहे हैं, पचास कुछ कह रहे हैं, मतलब हर किसी की डिमांड अलग है। नहीं हमें तो पहले इंडियन फॉरेन पॉलिसी करना है, नहीं हमें तो पहले आईआर करना है, ना हमें तो पहले पॉलिटिकल थ्योरी करनी है, नहीं हमें तो पबेड करना है। हर किसी की अलग डिमांड। दिक्कत हुई या नहीं हुई? यानी जो स्ट्रक्चर है वो और ज्यादा कॉम्प्लेक्स बनता चला गया, और ज्यादा जटिल बनता चला गया, और ज्यादा मुश्किल बनता चला गया हैंडल करना। तो वुड्रो विल्सन ने यही जवाब दिया कि समाज जितना ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता जाएगा, सोसाइटी जितनी ज्यादा कॉम्प्लेक्स होती जाएगी, उसको समझने के लिए उतनी ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, उसको कोऑर्डिनेट करने के लिए, उसको संभालने के लिए आपको उतने नए नए तरीके खोजने पड़ेंगे। ठीक है, तो नया तरीका क्या खोला, क्या खोजा कि ठीक है इनको बुलाओ मत, बच्चों को बुलाओ मत, इनके घर पे रह के ही इनको ऑनलाइन क्लास दे दो, ठीक है, ताकि हमको मैनेज करना आसान हो जाए। फिर क्या कहा कि ठीक है एक अलग से ना टाइपिस्ट रख लो, वो इनको ये जो भी कहेंगे इनको टाइप करवा के दे देंगे। ठीक है, फिर क्या कहा कि ठीक है एक बंदा रख लेंगे, एमसीक्यू बना के दे देगा, यानी ये लोग जब एमसीक्यू की डिमांड करेंगे तो एमसीक्यू, मैं कौन हो गई, मैं एडमिनिस्ट्रेटर हो गई, जो ऐप वाले को भी मेंटेन कर रही हूँ, जो एमसीक्यू वाले को भी मेंटेन कर रही हूँ, जो प्रेजेंटेशन वाले को भी मेंटेन कर रही हूँ। यानी कहने का मतलब क्या है कि ऊपर बैठ गई सरकार, नीचे सोसाइटी जितनी कॉम्प्लेक्स होती चली गई उतने ज्यादा आपको प्रशासकों की जरूरत पड़ती चली गई कि ये पुलिस का काम देखेगा, ये एडमिन आईएएस ऑफिसर का काम देखेगा, ये ये काम देखेगा, ये मंत्री बनेगा, ये फला बनेगा, ये डिमका बनेगा। इस तरीके से उस सारे स्ट्रक्चर को पढ़ना तो जरूरी है ना, इसलिए स्टडी की जरूरत पड़ी सरकार की, इतनी डीप स्टडी की जरूरत पड़ी, क्योंकि समाज जो है वो बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता जा रहा था और उसको संभालना मुश्किल हो जाता। ठीक है, तो नए नए तरीके खोजने थे समाज को संभालने के लिए, इसलिए स्टडी की जरूरत पड़ी। इसने जवाब दिया, क्या कहा इसने कि समाज की बढ़ती जटिलताएं, राज्य के बढ़ते कार्य और यह पता लगाना आवश्यक हो गया कि सरकार किस तरीके से एफिशिएंट तरीके से अब इन लोगों को संभालेगी, सरकार कौन सा मॉडल अपनाए जिससे लोग जो है तरीके से कंट्रोल किए जा सके। इस वजह से हमको साइंटिफिक स्टडी की जरूरत पड़ी। बताओ यहां तक आपको समझ आ गया? यहां तक आप लोगों को समझ आया है? यहां तक किसी को कुछ पूछना पूछ लीजिए। मैंने अभी तक यह बताया है कि वुड्रो विल्सन कौन थे, ठीक है, उनका सबसे फेमस वर्क कौन सा था, उनके बाकी वर्क कौन से थे, ठीक है, फिर कौन कौन से ड्राफ्ट इन्होंने दिए, उनकी बुक के बारे में किसने क्या कहा, वुड्रो विल्सन ने प्रशासन की परिभाषा क्या दी और साइंटिफिक स्टडी के बारे में क्या बताया। किसी को डाउट है यहां तक पूछ लीजिए, और नहीं है तो प्लीज एक बार थम्स अप दे दीजिए ताकि हम आगे बढ़े। जल्दी बताओ, यहां तक किसी को डाउट है तो पूछ लीजिए।
फिर अब इससे कहा, इससे कहा कि अब तो यूं बता कि जो ये एडमिनिस्ट्रेशन है ये इवॉल्व कैसे हुई है, पहले कैसी थी अब कैसी हो गई है। इवोल्यूशन ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बात बता, यानी evolution of the study of administration के बारे में बात बता। इसने सारी अपनी पंचायत बैठा ली, ठीक है, इसने सारी पंचायत जो है वो बिठा ली 1885 में अपने, अरे वो तो कांग्रेस, मोनिका वो कांग्रेस पार्टी है, इनकी कांग्रेस संसद को कह रहे हैं। अच्छा आप यूं कह रहे हो क्या 1885, इसको याद कर लें, अच्छा ठीक है। देखो मोनिका ने बढ़िया बताया इसको याद करने का तरीका। 1885 में अपने यहाँ पे कांग्रेस बनी थी ना, तो वो यूं कह रही है कि कांग्रेशनल गवर्नमेंट 1885 में बनी है, ये किताब ऐसे याद कर सकते हो, ठीक है, बढ़िया बताया, वेरी नाइस। अब आगे बढ़ते हैं। अब इससे इवोल्यूशन के बारे में पूछा कि इसका इवोल्यूशन कैसे हुआ। इसने क्या किया कि आज सारे चाय पार्टी करते हैं, मैं बताता हूँ ये इवोल्यूशन क्यों हुआ और कैसे हुआ, इसकी जरूरत क्या थी। तो इसने कहा कि देखो मैं अमेरिकन हूं और मुझे इसका जन्मदाता कहा जा रहा है, मुझे वुड्रो, मैं वुड्रो विल्सन हूं, मैं अमेरिका का हूं और मुझे पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का फादर कहा जा रहा है, लेकिन मैं रियल फादर नहीं हूं, मुझसे पहले बहुत लोग हो चुके हैं, कहाँ के, फ्रेंच के और जर्मन के। फ्रेंच और जर्मन स्कॉलर हो गए यूरोप के, जिन्होंने सबसे पहले एडमिनिस्ट्रेटिव साइंस यानी सबसे पहले जिसने प्रशासनीय विज्ञान के बारे में पढ़ाई की, वो सबसे पहले फ्रेंच के लोग थे और जर्मन के लोग थे, यानी कि जर्मनी के लोग थे, जर्मनी के स्कॉलर थे जिन्होंने ये पढ़ाई की। तो हमने पूछा कि उन्होंने ये पढ़ाई क्यों की, उनको ऐसी क्या दिक्कतें लगने लगी थी समाज में कि तुझसे पहले वो लोग पढ़ के चले गए। तूने तो अपनी दिक्कत बता दी कि समाज जटिल बनता जा रहा था, कॉम्प्लेक्स बनता जा रहा था, तूने तो इसलिए पढ़ाई की। तो यूं बता, ये जो फ्रेंच और जर्मनी स्कॉलर थे इनको क्या वजह दिख रही थी कि ये सारी एडमिनिस्ट्रेशन नाम की एक अलग से किताब छापने की। तो इसने इसके दो रीजन दिए। पहला रीजन तो ये दिया कि जो गवर्नमेंट यूरोप के अंदर थी, मतलब वुड्रो विल्सन से ये क्वेश्चन पूछा गया कि यूरोपियन थिंकर्स ने ही इसको क्यों पढ़ा पहले, यूरोप के अंदर ऐसी क्या प्रॉब्लम थी। तो इसने ये जवाब दिया, दो रीजन दिए। इसने कहा कि यूरोप के अंदर जो सरकार है ना वो पॉपुलर एसेंट से बनती है, यानी कि यूरोप के अंदर लोकतंत्र है, यूरोप के अंदर लोकतंत्र है, लोगों से पूछ के काम किया जाता है, ठीक है। अब लोगों से पूछ के, अब मैं तुम सबसे पूछ के काम करूं तो तुम लोग क्या कहोगे, नहीं मैडम ऐसे करो वैसे करो ये करो वो करो। अब ये भी जरूरी है कि तुमसे पूछ के ही काम करना है, तो मुझे कोई तो सिस्टम डेवलप करना पड़ेगा ना जिससे आपके और मेरे बीच में कोऑर्डिनेशन बना रहे। तो सेम रीजन ये दिया वुड्रो विल्सन ने कि यूरोप के अंदर जो सरकार चलती थी वो लोकप्रिय मत से चलती थी, लोगों की बातों से चलती थी। लोग बताएंगे सरकार को कि अब हमें ये चाहिए, अब हमें ये चाहिए, उसके अकॉर्डिंग सरकार काम करेगी। तो अब सरकार को सब कुछ सहज तरीके से, सब कुछ स्मूथ तरीके से चलाने के लिए कुछ तो मॉडल्स अपनाने थे ना। तो यहाँ पे सबसे पहले यूरोप के अंदर ये लोकप्रिय सरकार बनी, इसलिए वहीं के थिंकर्स ने सबसे पहले इस एडमिनिस्ट्रेशन की सोची। और दूसरा रीजन क्या दिया कि राजा, राजा ये भी चाहता था कि सामने वाले को तो ऐसा लगे कि तेरे अकॉर्डिंग काम हो रहा है। इस बात को समझना कि यूरोप के अंदर जो रूलर लोग थे वो क्या चाहते थे, वो ये भी चाहते थे कि सामने वाली जनता को ऐसा लगे कि राजा तो इनके अकॉर्डिंग काम कर रहा है, लेकिन खुद की मोनोपोली भी चाहते थे, खुद का एकाधिकार भी चाहते थे। भाई अंदर से तो उनका मन ऐसा है राजाओं का कि हमारी चलनी चाहिए, लेकिन मैं अपनी चला रहा हूं ये बात सामने वाली जनता को पता नहीं लगनी चाहिए। सेम काम आज भारत में हो रहा है कि जनता को पता नहीं लगना चाहिए कि सरकार अपनी मनमानी कर रही है, जनता को यही लगना चाहिए कि तुम्हारे लिए ही हो रहा है सब कुछ। तो इस चालाकी के लिए, इस डिप्लोमेसी के लिए उनको अलग-अलग तरीके खोजने पड़े, अलग-अलग मॉडल खोजने पड़े, और इसलिए ये एडमिनिस्ट्रेशन नाम की अलग से ब्रांच बनती चली गई। दो रीजन यूरोप के अंदर एडमिनिस्ट्रेशन की शुरुआत होने की ये बताई। पहली तो वहां पे सारा काम पॉपुलर एसेंट यानी कि जनता के मत से चलता है, पहली तो ये वजह बताई। और दूसरी वजह ये बताई कि राजाओं को यानी वहां के रूलर्स को ये हो गया कि लोगों को पता नहीं लगना चाहिए कि हम अपनी मनमानी करेंगे, उनको यही फील होना चाहिए कि हम तुम्हारे अनुसार ही चल रहे हैं। समझ रहे हो बात को? तो हमें कुछ ऐसे तरीके खोजने पड़ेंगे जिससे लोग भी सेटिस्फाइड रहे और हमारा मोनोपोली भी बना रहे, हमारा एकाधिकार भी बना रहे। तो अलग-अलग तरीके खोजते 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 एक नया फील्ड ही बन गया जिसका नाम एडमिनिस्ट्रेशन दे दिया। तो इस तरीके से ये रीजन दिए वुड्रो विल्सन ने कि यूरोप के अंदर ही क्यों ये सारी साइंटिफिक डेवलपमेंट हो रही है एडमिनिस्ट्रेशन को लेके। ठीक है, उसके बाद इवोल्यूशन कैसे हुआ इस पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का, इस ये आपका टॉपिक भी है, सबसे पहला टॉपिक नेट वाले स्टूडेंट्स का यही है, या स्क्रीनिंग वाले स्टूडेंट का कहूं मैं यही होगा कि इवोल्यूशन कैसे हुआ है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का इवोल्यूशन कैसे हुआ है। वुड्रो विल्सन ने बताया तीन चरणों में इसका इवोल्यूशन हुआ है। पहला चरण क्या था? एब्सोल्यूट रूलर। एब्सोल्यूट रूलर मतलब जब राजा लोग थे, राजा ने जो कह दिया वही काम करना पड़ेगा, आप राजा के अगेंस्ट अगर जाए तो आपको कटवा देगा चौराहे पे खड़ा करके। यानी ये तो वो समय था जब एडमिनिस्ट्रेशन नाम की कोई चीज होती ही नहीं थी, कुछ नहीं है, जो राजा ने कह दिया वही करना पड़ेगा। फिर सेकंड फेज आता है, सेकंड चरण आता है। सेकंड चरण वो आता है जब संविधान बनने लग गया, जब कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट बनने लग गई, संविधान बनने लग गया, ठीक है, जब संवैधानिक सरकार की स्थापना होने लगी, दूसरा चरण ये आता है। इस चरण में ये बातें होने लगी कि कौन कानून बनाएगा, कैसे कानून बनेगा, यानी कानून बनने पे सारा फोकस आ गया, लागू करने की बात अब भी नहीं आ रही थी। अब क्या बात चल रही है कि कानून कैसे बनेगा, हाउ टू मेक लॉज, यानी कानून किसे बनाने चाहिए, कौन बनाएगा कानूनों को और कानून कैसे बनेंगे, कैसा कानून होना चाहिए हमारा, इन सवालों पे ज्यादा जोर देने लगे दूसरे पड़ाव में।
अब फाइनली जब तीसरा पड़ाव आया, जब एडमिनिस्ट्रेशन पे फोकस गया, तीसरा पड़ाव क्या आया? प्रशासन के समाज पे ध्यान, यानी कि प्रशासन कैसा है जो सारी चीजों को हैंडल कर रहा है, अब उसकी तरफ ध्यान हमारा थर्ड फेज में गया, जिसके अंदर क्या बातें की गई कि जो लॉ बन गए हैं, जो लॉ बन गए हैं वो लॉ अब लागू कैसे होंगे, उनको इंप्लीमेंट कौन करेगा, उनको लागू कौन करेगा। बस ये लागू करने का काम ही एडमिनिस्ट्रेशन का होता है, प्रशासन का होता है। तीसरे पड़ाव में जाके एडमिनिस्ट्रेशन यानी लोक प्रशासन नाम की कोई चीज निकल के आती है। पहले तो राजा जो कहते थे वो करते चले गए, फिर दूसरे नंबर पे जो भी संवैधानिक सरकार बनाने की बातें होने लगी, वहां ये बोले कि कानून कौन बनाएगा, कैसा कानून बनना चाहिए, कैसा नहीं बनना चाहिए, और फाइनली इन चीजों के बारे में बातें होने लगी कि जो वो कानून होगा उसको लागू कैसे किया जाएगा। तो तीसरे चरण में जाके आपका जो ये एडमिनिस्ट्रेशन है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, वो लागू होना शुरू हुआ। ठीक है, ये फेजेस ऑफ इवोल्यूशन के अंदर हमको पढ़ना है। उसके बाद वुड्रो विल्सन के अलग-अलग विचार के बारे में हम जानते हैं। वुड्रो विल्सन ने क्या-क्या विचार बताए अलग-अलग चीजों पे। सबसे पहले तो प्रशासन और बिजनेस यानी कि व्यापार, दोनों के बीच में इसने कोई रिलेशन बताया क्या? वुड्रो विल्सन ने यह कहा कि देखो भाई, लोक प्रशासन और व्यवसाय दोनों एक जैसे हैं, क्योंकि दोनों के अंदर ही इकोनॉमिक्स देखी जाती है, दोनों के अंदर ही एफिशिएंसी यानी कौन कितना दक्ष है, कौन कितना बढ़िया तरीके से काम कर सकता है, यही देखा जाता है। व्यापार में भी यही देखते हैं और हम लोग आ, सरकार में भी यही देखते हैं, और कौन कितना प्रभावशाली है, कौन कितना ज्यादा इफेक्टिव है, दोनों ही चीजों में ये चीज देखी जाती है। इसलिए पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और बिजनेस करना एक ही बात होती है। ये बात किसने कही? ये बात वुड्रो विल्सन ने कही। ठीक है, फिर इससे पूछा भाई तेरे अनुसार एडमिनिस्ट्रेशन और जनता का मत यानी पब्लिक ओपिनियन में क्या सिमिलैरिटी और क्या डिसिमिलैरिटी है। वुड्रो विल्सन ने कहा कि देखो पब्लिक ओपिनियन ना बहुत ज्यादा जरूरी है, आप कोई भी काम करो लोगों से अपनी ओपिनियन, लोगों से उनकी ओपिनियन ले लो कि तुम्हें कैसा लगा हमारा ये काम, तुम्हारे अनुसार हमको कैसे काम करना चाहिए। पब्लिक ओपिनियन जरूर ले लो, क्योंकि पब्लिक ओपिनियन एक क्रिटिसिज्म यानी आलोचना की तरह काम करेगी हमेशा। लेकिन, लेकिन जो प्रशासक होगा, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूं हमारा कल का ही, कि जैसे मैंने तुमसे पूछा कि तुम बताओ कि मुझे काम कैसे करना चाहिए, है ना, मैंने तुमसे राय मांगी कि तुम्हें तुम्हारे अनुसार काम कैसा होना चाहिए, तुमने अपनी अलग-अलग राय दी, मैम ऐसे कर लेना, ऐसे कर लेना, ऐसे कर लेना, ठीक है भाई। यानी अब तुमने अगर कुछ अच्छा कहा या बुरा कहा, तुम मेरे आलोचक हो, मुझे और ज्यादा बेटर करने के लिए तुमने मुझे व्यूज बता दिए अपने अपने, ठीक है, तुम मेरे क्रिटिक हो गए, मैंने तुम्हारी ओपिनियन जान ली, तुम मेरे क्रिटिक हो गए। लेकिन जो एडमिनिस्ट्रेटर है उसको अपनी पॉलिसी से चिपके रहना पड़ेगा।
वो अपनी पॉलिसीज नहीं बदल सकता। मैं मेरे पढ़ाने का तरीका नहीं बदलूंगी कभी भी तुम्हारे कहने से, मैं जैसी हूं मैं वैसी रहूंगी, तुम्हारे कहने से मैं नहीं बदलूंगी, ठीक है। हाँ, बाहरी चेंज मैं दिखा दूंगी, लेकिन, लेकिन जो मेरे पढ़ाने का तरीका है वो किसी के कहने से ना तो मुझे बदलना चाहिए और ना ही मैं बदल सकती। यही बात वुड्रो विल्सन कह रहे हैं कि पब्लिक ओपिनियन जाननी बहुत जरूरी है, क्योंकि वो आपकी अच्छी बुरी बातें बताएंगे, लेकिन जो रूलर होगा, जो प्रशासक होगा, जो एडमिनिस्ट्रेटर होगा, उसको अपनी बेसिक चीजों से चिपके रहना पड़ेगा, उसको वो बेसिक चीजें चेंज नहीं करनी चाहिए। ये विचार किसके हैं? वुड्रो विल्सन के हैं, ठीक है। ये बातें वुड्रो विल्सन ने कही, स्लाइड्स में देख लीजिए कि जनता की राय एक आधिकारिक आलोचक की भूमिका निभाएगी, ठीक है, वो आपकी कमी, आपके पॉजिटिव, आपके नेगेटिव बताएगी। और प्रशासक को जनता की राय के प्रति संवेदनशील होना चाहिए, लेकिन प्रशासक को उस सरकार की नीति का पालन करना चाहिए, आपको सारे रूल्स रेगुलेशन फॉलो करने चाहिए, ठीक है। जैसे भाई निशा मैम ने मुझे कुछ रूल्स बताए हुए हैं ऐप के, मैं आपके कहने से उन रूल्स को नहीं तोड़ सकती, ठीक है। तो ये सारे तरीके ये वुड्रो विल्सन के विचार हैं। अब वुड्रो विल्सन से एक और बात पूछी गई कि भाई तो यूं बता कि पॉलिटिक्स और एडमिनिस्ट्रेशन में, यानी राजनीति और लोक प्रशासन में कोई रिलेशन है क्या? अब ये बौखला गया, बोला यार कितने सवाल पूछोगे मुझसे, हाँ। अब ये बौखला गया, इसने कोई क्लियर व्यू नहीं दिया। इसने जो बातें बताई उससे कुछ थिंकर को तो ऐसा लगा कि वुड्रो विल्सन कह रहा है कि हमें पब्लिक यानी कि पॉलिटी यानी कि राजनीति और एडमिनिस्ट्रेशन दोनों को मिला के पढ़ना चाहिए, और कुछ थिंकर्स ने यह सोचा कि वुड्रो विल्सन ये कहना चाह रहा है कि हमको पॉलिटिक्स और एडमिनिस्ट्रेशन को अलग-अलग पढ़ना चाहिए, दोनों बिल्कुल अलग फील्ड हैं। तो ये क्या कहना चाहता है आज तक किसी को समझ ही नहीं आया कि पॉलिटिक्स और एडमिनिस्ट्रेशन एक साथ हो या अलग-अलग करे, ठीक है। तो इसके विचार हम जान लेते हैं। इसके जो विचार थे वो बहुत ज्यादा स्पष्ट नहीं थे, इसके विचार बहुत ज्यादा स्पष्ट नहीं थे। किसको लेके? पॉलिटिक्स और एडमिनिस्ट्रेशन को लेके। एक थिंकर है जिसका नाम है फ्रेडरिक मोशर। फ्रेडरिक मोशर ने क्या कहा कि जो वुड्रो विल्सन है वो विभाजन चाहता है दोनों का। भाई वो क्या, फ्रेडरिक मोशर को ऐसा लगा कि वुड्रो विल्सन जो है वो पॉलिटिक्स को और एडमिनिस्ट्रेशन को अलग करना चाहता है। भाई विल्सन ने राजनीति और प्रशासन को अलग-अलग कर दिया है, ऐसी बात किसने कही? मोशर ने कही है। किसके बारे में? वुड्रो विल्सन के बारे में। क्योंकि वुड्रो विल्सन तो क्या कह रहा है किसी को समझ ही नहीं आया अभी तक, ठीक है। फिर दूसरी चीज, कुछ थिंकर जिसके अंदर फ्रेडरिक्स आते हैं, फ्रेडरिक्स नाम के एक थिंकर हैं, उन्होंने क्या कहा कि नहीं नहीं, वुड्रो विल्सन तो ये कहता था इन दोनों का एक क्लोज संबंध है। किन दोनों का? पॉलिटिक्स का और एडमिनिस्ट्रेशन का एक क्लोज संबंध है, ये कहा था वुड्रो विल्सन ने। तो हर इंसान अपना अपना इंटरप्रिटेशन निकाले जा रहा है, हर इंसान अपनी अपनी सोच बनाए जा रहा है। रिग्स कुछ और कह रहा था, मोशर कुछ और कह रहा था, विल्सन क्या कह रहा था हकीकत में किसी को समझ ही नहीं आया। ये था आपका वुड्रो विल्सन जो यहाँ पे समाप्त हुआ। आप में से किसी को कुछ भी क्वेश्चन पूछना है वुड्रो विल्सन को लेके आप लोग पूछ सकते हो। फिर हम फेयोल को शुरू कर रहे हैं।
आप में से किसी को कुछ भी क्वेश्चन अगर वुड्रो विल्सन को लेके पूछना है पूछ सकते हो। हम हेनरी फेयोल को शुरू कर रहे हैं, जिसकी फोटो आपकी स्क्रीन पे आ चुकी है, आप देख सकते हो कौन थे हेनरी, हेनरी फेयोल। समझ आया तुम्हें? एक बार बता दीजिए, वुड्रो विल्सन में कोई डाउट है पूछ सकते हो। और ये सब नोट्स जो है, ये तो स्लाइड्स हैं, नोट्स मैंने बना दिए हैं जिसमें आपके, अ, सात से आठ पेजेस ही कवर होंगे, ताकि आप लोग प्रिंट आउट निकालो तो ज्यादा बंडल ना बने। ठीक है, बड़े पढ़े आगे। ठीक, तो अब हेनरी फेयोल के बारे में जानते हैं। हेनरी फेयोल कौन थे? हेनरी फेयोल का जन्म देखो 1841 में हुआ। सेकंड थिंकर पे आ गए हैं हेनरी फेयोल। हेनरी फेयोल का जन्म 1841 में फ्रांस में हुआ था और ये ना एक माइन कंपनी में काम करते थे, मतलब माइन एरियाज के अंदर काम करते थे कि जहाँ खनन का काम करता था। यूरोप में तो लिखा है कि इंडिपेंडेंट थी पॉपुलर एसेंट से। क्या कह रहे हो तुम? हाँ, तो सरकार कैसे उनकी, उनको कंट्रोल कैसे करेगी? वो तो एक टास्क था ना उनके लिए, वो तो एक टास्क था ना अहमद, कंट्रोल कैसे करेगी? वो तो एक पर्टिकुलर टास्क था ना, तो कौन से तरीके अपनाओगे तुम? ठीक है, तो हेनरी फेयोल के बारे में जानते हैं। 1841 में इनका जन्म हुआ, फ्रांस में इनका जन्म हुआ और वो एक माइन में काम करते थे, यानी कि एक, अ, इंजीनियर थे, माइनिंग कंपनी के अंदर एक इंजीनियर थे। ठीक है, माइनिंग कंपनी के अंदर एक इंजीनियर थे। 1888 में, 1841 में इनका जन्म हुआ है फ्रांस में। 1888 में वो एमडी बन गए कंपनी के। क्या बन गए? एमडी बन गए, कंपनी के एमडी बन गए। और उन्हीं के अनुभव के आधार पे अब मैनेजिंग डायरेक्टर बन गए, उनको मैनेज करना है सारी चीजें उस कंपनी के अंदर, तो उसी के आधार पे उन्होंने कुछ पुस्तकें लिख दी। ठीक है, उनकी कौन-कौन सी बेस्ट बुक थी? जैसे जल्दी से मुझे वुड्रो विल्सन के बेस्ट वर्क का नाम बता दीजिए कि वुड्रो विल्सन ने बेस्ट वर्क कौन सा दिया, जल्दी से बता दीजिए। ठीक है, इसकी बुक का क्या नाम था वुड्रो विल्सन की। ऐसे ही हेनरी फेयोल की जो बेस्ट बुक थी उसका नाम था जनरल एंड इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट, जो इसने 1916 में लिखी। जनरल एंड इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट 1916 में इसने ये बेस्ट बुक लिखी।
और दूसरा इसने एसे दिया, एसे लिखा the theory of administration in state, और इस एसे का इंग्लिश वर्जन आया है 1949 में। इस एसे का इंग्लिश वर्जन 1949 में आया है, ठीक है। तो सबसे पहले इसकी जो सबसे इंपॉर्टेंट बुक है जिसका नाम है जनरल एंड इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट 1916। क्यों लिख रहा है ये बुक? क्योंकि ये एक इंडस्ट्री का एमडी है, ये एक माइनिंग इंडस्ट्री का एमडी है। पहले वहां इंजीनियर था, बाद में एमडी बन जाता है, और उसी की चीजों को रिलेट करते हुए इसने ये किताबें लिखी है। और एसे का नाम है the theory of administration in state, जिसका इंग्लिश वर्जन उन्नीस सौ उनचास में आया है। अब इसने क्या बताया इसको समझो, ठीक है। हाँ जी सरिता ले सकते हो, बट आपको मैं वर्ड की फाइल दूंगी जिसमें आपको इतने सारे पेजेस नहीं निकालने पड़ेंगे। अब इसने देखो क्या बताया, ये कंपनी का एमडी है, मैनेजिंग डायरेक्टर है। अब मैनेजिंग डायरेक्टर है तो कंपनी को कंट्रोल कर रहा था, मैनेज कर रहा था, तो वहां से एक्सपीरियंस ले लेके इसने मैनेजमेंट के प्रिंसिपल्स के बारे में बहुत सारी किताबें लिख दी। मैनेजमेंट कैसे करना चाहिए, मैनेजमेंट के बारे में इसने बहुत सारी किताबें लिख दी। और इसने क्या कहा कि जैसे एक इंडस्ट्री का मैनेजमेंट होता है, जैसे एक फैक्ट्री का मैनेजमेंट होता है, ऐसे ही सरकार का भी मैनेजमेंट होता है। तो इसने इंडस्ट्री को आधार बना के अपने बहुत सारे मॉडल्स दे दिए। क्या दे दिए? अपने बहुत सारे मॉडल्स दे दिए, और इन्हीं मॉडल्स को सरकार में लागू करने की बात कही। उसने क्या कहा कि जैसे मैं एक एमडी होके पूरी कंपनी के लोगों को संभाल रहा हूं, लेबर को संभाल रहा हूं, ऐसे ही, ऐसे ही आपको, आपको सरकार को, दुनिया को संभालना पड़ेगा, यानी भारत को या किसी भी देश को संभालना पड़ेगा। तो दोनों सेम चीज है, जैसे इंडस्ट्री के मॉडल्स होंगे ऐसे ही सरकार के मॉडल होंगे। ये बात किसने कही? ये बात हेनरी फेयोल कह रहे हैं। और इसी वजह से हेनरी फेयोल को फादर ऑफ मैनेजेरियल, आप यहां देख सकते हो, इसी वजह से हेनरी फेयोल को क्या कह सकते हैं, मैनेजमेंट प्रोसेस के फादर कह सकते हैं, यानी मैनेजीरियल अप्रोच के फादर कहा जाता है, प्रबंधकीय उपागम के जनक कहा जाता है। मैं यहां लिख दूं, प्रबंधकीय उपागम के जनक कहा जाता है, क्योंकि इसने प्रबंधन के बारे में सारी बातें कही, मैनेजमेंट के बारे में सारी बातें कही। ध्यान से सुनना, एमसीक्यू तुम्हें ही करने हैं। प्रबंधन के बारे में हेनरी फेयोल ने सारी बातें कही, ठीक है। तो इसको प्रबंधकीय मैनेजमेंट यानी कि, अ, मैनेजमेंट अप्रोच का फादर कहा जाता है, मैनेजीरियल अप्रोच का फादर कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि एक मैनेजर है और मैनेजमेंट के बारे में ही इसने सारी बातें कही। इसके बारे में अपने को मेनली ये चार चीजें पढ़नी है। एक तो इसकी, इसका प्रशासनिक सिद्धांत क्या है, इसने प्रबंधन के तत्व कौन-कौन से दिए, प्रशासन के चौदह सिद्धांत कौन-कौन से दिए, और इसका गैंग प्लैंक मॉडल कौन सा है। सीधा सा क्वेश्चन बन जाता है कि गैंग प्लैंक मॉडल किसने दिया, ये आपके हेनरी फेयोल ने दिया, जो खुद एक मैनेजर थे, मैनेजिंग डायरेक्टर थे। अब इसकी एडमिनिस्ट्रेटिव थ्योरी के बारे में जानो कि इसने इसके प्रशासकीय, या मैं कहूँगी प्रशासकीय सिद्धांत के बारे में इसने क्या कहा। सबसे पहले तो देखो इसने क्या कहा कि चाहे प्रबंधन हो, मैनेजमेंट हो, और चाहे एडमिनिस्ट्रेशन हो, दोनों एक ही बात है। इसने क्या कहा कि जो ये प्रबंधन है, यानी कि हम कहें कि मैनेजमेंट है, मैनेजमेंट शब्द इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ है, हम मानते हैं। मैनेजमेंट शब्द जो है वो कमर्शियल एक्टिविटी से जुड़ा हुआ है, हम मानते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल निशा मैम मुझे कुछ कहना चाहती हैं, वो यूँ कहेंगी कि मैम अपनी क्लास मैनेज करो, वो यूँ नहीं कहेंगी मैम अपनी क्लास एडमिनिस्टर करो, वो क्या कहेंगी, अपनी क्लास मैनेज करो। क्योंकि मैनेज शब्द कहाँ पे यूज होता है, मैनेजमेंट शब्द कहाँ पे यूज होता है, होटल मैनेजमेंट, यानी कि जहाँ पे कमर्शियल एक्टिविटीज हो रही है उस, उस जगह के प्रबंधन के लिए शब्द यूज किया जाता है मैनेजमेंट। और जबकि जो एडमिनिस्ट्रेशन वर्ड है वो गवर्नमेंट एक्टिविटी के लिए यूज किया जाता है, वो सरकार की गतिविधियों के लिए यूज किया जाता है। तो कुछ विचारकों का ये कहना था कि ये दोनों चीजें अलग-अलग है, आप कभी भी इंडस्ट्री के काम को और सरकार के काम को नहीं मिला सकते, ये बात कुछ थिंकर्स ने कही। अब ये बात हेनरी फेयोल के सामने भी आई। हेनरी फेयोल ने कहा कि इन दोनों के बीच में कोई भी अंतर नहीं है, वो सरकार को मैनेज करने की बात है, यानी देश को मैनेज करने की बात है, और ये कंपनी को मैनेज करने की बात है, और ये दोनों एक ही बात है, मैनेजमेंट अलग नहीं होता। मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन दोनों एक तरीके से चल सकती हैं, आप इनको अलग ना कहें, क्योंकि दोनों ही, दोनों ही इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट एक्टिविटी हो, चाहे, चाहे कोई बिजनेस अंडरटेकिंग हो, दोनों ही बिल्कुल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसने क्या कहा, मैनेजमेंट एक ऐसी चीज है चाहे सरकार चलानी हो और चाहे इंडस्ट्री चलानी हो, दोनों में ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल मैनेजमेंट प्ले करता है। ठीक है, तो ये बात हेनरी फेयोल कह रहे हैं। कुछ थिंकर्स ने कहा दोनों अलग चीज हैं, बट हेनरी फेयोल ने कहा कि दोनों सेम चीजें हैं। ये तो थी इसकी एडमिनिस्ट्रेटिव थ्योरी कि इसने क्या बातें कही। फिर इसने छह एक्टिविटी बताई, इसने छह एक्टिविटीज, छह क्रियाएँ बताई प्रशासन के लिए कि किसी भी चीज के प्रशासन को लेके छह क्रियाएँ बहुत जरूरी हैं, छह एक्टिविटी बहुत जरूरी हैं। सबसे पहले टेक्निकल एक्टिविटी। टेक्निकल एक्टिविटी के बारे में क्या कहा इसने, कहा चाहे वो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे वो सरकार है, चाहे कहीं खदानों की कंपनी है, चाहे कोई कपड़े की फैक्ट्री है, चाहे कहीं जूता बन रहा है, चाहे कहीं चप्पल बन रही है, चाहे कहीं कपड़े बन रहे हैं, कुछ भी बन रहा है, कैसा भी ऑर्गेनाइजेशन है, कोई एनजीओ है, कुछ भी है, हर किसी ऑर्गेनाइजेशन में ये छह ही एक्टिविटी काम करती हैं। तो इससे पूछा भाई कौन कौन सी एक्टिविटी, लाइन वाइज बताता चला जा। इसने सबसे पहली एक्टिविटी बताई तकनीकी गतिविधि, यानी कि टेक्निकल एक्टिविटी। ये टेक्निकल एक्टिविटी क्या थी? इसने कहा इसके अंदर आपको पता होना चाहिए कि आपको प्रोडक्शन क्या करना है, कितना प्रोडक्शन करना है, ऑर्डर कितने सामान का मिला हुआ है और आपको कितना उत्पादन करके देना है।
भाई मान लीजिए सामने वाले ने कहा है आपको पचास टी शर्ट बना के देनी है, अब आप वहां पांच हजार बना के रख दोगे तो नुकसान ही होगा। तो इसने कहा सबसे पहले आपको आपके गोल्स पता होने चाहिए, आपको पता होना चाहिए आपको कितना ऑर्डर पूरा करना है, आपको कितना प्रोड्यूस करना है, ठीक है, आपको कितना मैन्युफैक्चर करना है, आपको कितनी चीजें बनानी है। सबसे पहले टेक्निकल एक्टिविटी में उसने ये बातें बताई। दूसरे नंबर पे कमर्शियल एक्टिविटी, यानी कि इसको कहते हैं वाणिज्यिक गतिविधि। इसके अंदर इसने बताया फिर आपको मार्केटिंग का पता होना चाहिए कि क्या रॉ मटेरियल, क्या कच्चे पदार्थ आपको खरीदने हैं, टी शर्ट बनानी है तो कैसा फैब्रिक आपको खरीद के लाना है, लेबर कैसी होनी चाहिए, किस जगह पे आपकी फैक्ट्री होनी चाहिए, ठीक है, क्या क्या सामान आपको खरीदना है और जो बनाया हुआ सामान है वो फिर बेचना कैसे है, इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। इसको कहते हैं कमर्शियल एक्टिविटी। क्या कहते हैं इसको? Commercial activity. तीसरे नंबर पे इसने कहा कि तीसरी गतिविधि होनी चाहिए वित्तीय गतिविधि, जिसमें आपको पता होना चाहिए कि आपके पास कितना पूंजी है, ठीक है, आपके पास क्या-क्या संसाधन है और उन संसाधनों का, उस पैसे का आप यूज कैसे करोगे ताकि आपको मैक्सिमम लाभ हो सके। तीसरी गतिविधि इसने ये बताई। चौथी गतिविधि इसने बताई सिक्योरिटी एक्टिविटी, कि आपको अपनी लाइफ, आपको अपनी जिंदगी, अपना शरीर और अपने सारे सामान को लेके सिक्योरिटी रखनी पड़ेगी, यानी कि आपको उनकी सुरक्षा करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि सिर्फ पैसे के लिए आप अपनी जिंदगी को जोखिम में डाल दो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि सिर्फ व्यापार के लिए आप अपने सामान की ही परवाह नहीं कर रहे हो, मिसमैनेजमेंट करे जा रहे हो, करे जा रहे हो, करे जा रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इसने सिक्योरिटी एक्टिविटी भी दी। पांचवें नंबर पे इसने अकाउंट्स एक्टिविटी की बातें की कि आपको हर वक्त पता होना चाहिए कि आपकी बैलेंस शीट क्या है, किससे कितना उधार लिया, किसको कितना उधार दिया, क्या कॉस्ट पड़ा किसी चीज का, कितना आपको लाभ हुआ, कितना आपको नुकसान हुआ, आपको आपकी कंपनी के बारे में ये बातें पता होनी चाहिए। ये बातें इसने कही, यानी लेखा गतिविधि भी आपको पता होनी चाहिए। फिर इसने ये कहा लास्ट में मैनेजीरियल एक्टिविटी, ये सबसे इंपॉर्टेंट बताई, प्रबंधकीय गतिविधि। इसका मतलब क्या है कि ऊपर जितनी भी पांचों गतिविधि बताई उन सबका कंट्रोल कैसे करना है, उसका मतलब होता है मैनेजीरियल एक्टिविटी, कि हर दूसरी गतिविधि का आयोजन, कि हमको अब कौन सी गतिविधि का यूज करना है, हमको टेक्निकल गतिविधि का यूज करना है, हमको फाइनेंशियल गतिविधि का यूज करना है, हमको कमर्शियल एक्टिविटी का यूज करना है, कौन सी एक्टिविटी का हमें कब यूज करना है, इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, जिसको मैनेजीरियल एक्टिविटी कहते हैं। तो इसने छह एक्टिविटी के बारे में बात बताई, technical activity, commercial activity, financial activity, security activity, accounts activity और मैनेजीरियल एक्टिविटी। हिंदी में आप इधर देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से हेनरी फेयोल का दूसरा कंसेप्ट भी हमने समझ लिया। पहला कंसेप्ट हमने क्या जाना कि इसने एडमिनिस्ट्रेटिव थ्योरी के बारे में क्या कहा कि प्रशासन के बीच में और प्रबंधन के बीच में कोई भी डिफरेंस नहीं है, ठीक है। तो हम लोग इसकी ये बात समझ चुके, हम लोग इसके छह एलिमेंट समझ चुके। अब इसने चौदह सिद्धांत क्या दिए प्रशासन के वो समझते हैं, और फिर इसका गैंग प्लैंक मॉडल क्या है वो समझते हैं, ठीक है। अब समझेंगे हम इसके कि इसके चौदह प्रिंसिपल कौन से हैं, बिल्कुल आसान से हैं, ठीक है। अच्छा, इसने और भी जो ये तो इसने एक्टिविटीज के बारे में बता दी, सिक्स एक्टिविटीज के बारे में। अब एलिमेंट्स ये कुछ और बता रहा है तत्व इसने कौन कौन से बताए, फिर चौदह हम लोग उसके चौदह सिद्धांत पे चलेंगे। इसने एक्टिविटीज के बाद इसने कुछ एलिमेंट्स बताए मैनेजमेंट के। कौन कौन से एलिमेंट्स बताए जिसका नाम है पीओ ट्रिपल सी, आप यहाँ देख पा रहे हो पीओ ट्रिपल सी का मॉडल दिया। पी से क्या है? प्लानिंग। पी से क्या है? प्लानिंग। ओ से है ऑर्गेनाइजेशन यानी संगठन। सी से है कमांड। अब ना इनके मतलब पूछ लेते हैं पेपर में कि कमांड का मतलब क्या बताया था फेयोल ने या कोऑर्डिनेशन का मतलब क्या बताया था, तो आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले योजना बनाना, फिर संगठन, फिर सी से कमांड यानी कमान, फिर कोऑर्डिनेशन यानी समन्वय और कंट्रोल यानी कि नियंत्रण। तो ये पीओ ट्रिपल सी का मॉडल जो है हेनरी फेयोल ने दिया। प्लानिंग इसने क्या बताई, प्लानिंग क्या होती है? इसने बताया कि भविष्य के लिए योजना बना के रखो कि हमारा HTET होगा तो हम ये करेंगे और नहीं होगा तो ये करेंगे, आपको भविष्य की योजना पता होनी चाहिए, पहली चीज ये, ठीक है। फिर इसने ये बताया कि ऑर्गेनाइजेशन आपका अच्छा होना चाहिए, कि हमको क्या चाहिए, हमको क्या सामान चाहिए अपने लक्ष्य पूरे करने के लिए, हमको कितने बंदे चाहिए अपना लक्ष्य पूरा करने के लिए। तो मटेरियल ऑर्गेनाइजेशन यानी आपको क्या-क्या सामान चाहिए आपकी जरूरत पूरा करने के लिए, और दूसरा आपको कितनी लेबर चाहिए जरूरत पूरा करने के लिए, उसको कहते हैं ह्यूमंस को ऑर्गेनाइज करना, ह्यूमन ऑर्गेनाइजेशन या मैं कहूं मानव का संगठन, ठीक है। तीसरा कहा उसने कमांड। कमांड का मतलब है अब आपने प्लान कर लिया, आपने लेबर बुला ली, आपने सामान बुला लिया, अब वो सारी चीजें इकट्ठा करके आप उनको कमांड दो, आप उनको डायरेक्शन दो कि देख भाई इसको उठा के वहां रख, ये काम ऐसे कर, ये काम ऐसे कर। अब आप अगर एडमिनिस्ट्रेटर हो, आप अगर प्रशासक हो, तो आप अब कमांड दोगे, क्या करोगे, उनको डायरेक्ट करोगे कि देख तुझे ये काम ऐसे करना है, ये काम ऐसे करना है, ठीक है। फिर उन सबके बीच में कोऑर्डिनेशन डेवलप करो, आपके बीच में और लेबर के बीच में कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, वो आपकी रिस्पेक्ट करें, आप उनकी रिस्पेक्ट करो, सबसे अच्छा रिलेशन बना के रखो, कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, ठीक है। फिर कंट्रोल, लोगों को इंस्ट्रक्ट करते रहो, लोगों को कमांड करते रहो, समय समय पे उनकी जांच करते रहो, समय समय पे उनको इंस्ट्रक्शंस देते रहो कि देख तुझे ये आदेश मिला है, तुझे ये करना था, तूने क्यों नहीं किया, ठीक है। तो इस तरीके से इसने पीओ ट्रिपल सी का मॉडल दिया। क्लियर हो गई बात, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं। अब इसके चौदह सिद्धांत क्या है, चौदह प्रिंसिपल क्या है, नौ यहां है, पांच अगले पेज पे है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है चौदह के चौदह प्रिंसिपल इसके एडमिनिस्ट्रेशन के। सबसे पहले इसने डिवीजन ऑफ वर्क दिया। इसने क्या कहा कि सारे काम एक ही आदमी से मत करवाओ, आप काम को बांट दो। इसको कहो कि तू नोट्स बनाएगा, इसको कहो कि तुझे ये सारे अरेंज करने हैं नोट्स लाइन वाइज, इसको कहो कि तुझे प्रेजेंटेशन बना के देनी है, इसको कहो कि तू पैम्फलेट्स बनाएगा। काम को बांट दो, एक ही आदमी काम को करेगा तो काम अच्छा नहीं हो पाएगा। तो इसने क्या कहा, सबसे पहले डिवीजन ऑफ वर्क यानी कार्य के विभाजन की बातें कही कि काम को बांट दो।
दूसरा प्रिंसिपल इसने क्या कहा कि जितनी बड़ी अथॉरिटी होगी उसके ऊपर जिम्मेदारी उतनी होगी। आप देखो कोई प्यून है उसके पास ज्यादा जिम्मेदारी नहीं होती, लेकिन अगर कोई कंपनी का मालिक है उसके पास बहुत जिम्मेदारी होती है। हमें शेयर की वैल्यू मेंटेन रखनी है, हमको ये रखना है, हमें वो रखना है, बहुत सारी जिम्मेदारी उसके ऊपर होती है। यानी कहने का भाव क्या है कि सबसे पहला काम क्या हुआ, इसने क्या बताया कि काम को बांट दो, एक ही आदमी को सारे काम मत दो, कार्य में विभाजन होना चाहिए। दूसरी बात इसने ये बताई कि जितना बड़ा अधिकार होगा किसी इंसान का उसकी जिम्मेदारी भी उतनी बड़ी होनी चाहिए। अगर व्यक्ति छोटा है, उसका पद छोटा है, उस पर ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होनी चाहिए। पद जितना बड़ा होता रहेगा, अथॉरिटी जितनी बड़ी होती रहेगी, रिस्पॉन्सिबिलिटी उतनी बड़ी होनी चाहिए। तीसरा इसने अपना फंक्शन बताया, तीसरा प्रिंसिपल बताया डिसिप्लिन यानी कि अनुशासन। आपको जो भी रूल्स रेगुलेशन फॉलो करने को कहा जाए आपको वो करने पड़ेंगे, ठीक है, आपको वो करने पड़ेंगे। आपको अनुशासन के अंदर अपनी आचार संहिता यानी मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का पालन करना पड़ेगा। फिर इसने यूनिटी ऑफ कमांड बताई, कमांड कि for any action one boss, हर काम के लिए, हर लेबर के लिए, यानी हर काम के लिए आपको एक ही बॉस रखना चाहिए। ऐसा नहीं है एक ही आदमी के ऊपर दस बॉस खड़े हैं, वो सबको रिपोर्ट कर रहा है कि देखो सर मैंने ये किया, फिर अगले के पास गया, देखो सर मैंने ये किया, फिर तीसरे के पास गया, देखो सर मैंने ये किया, ऐसे तो गड़बड़ हो जाएगी। तो इसने क्या कहा कि हर काम के लिए एक बॉस होना चाहिए, उस बॉस को जिम्मेदारी दे दो कि भाई तेरे को ये काम कराना है। जैसे शादी में नहीं होता, शादी के अंदर अगर आप दस लोगों को केटरिंग का काम दे दोगे तो सारे रिश्तेदार भूखे जाएंगे, क्योंकि एक सोचेगा वो कर लेगा, दूसरा सोचेगा वो कर लेगा, तीसरा सोचेगा कोई और कर लेगा। अगर आप किसी एक बंदे को केटरिंग का काम दे दोगे ना तो उसकी ही जिम्मेदारी होगी कि कोई वहां से भूखा ना जाए। तो इसी तरीके से इसने क्या कहा कि एक काम के लिए एक ही बॉस रखो, फॉर एनी एक्शन एक ही बॉस होना चाहिए। चौथ पांचवी चीज इसने क्या कहा, unity of direction. Unity of direction में क्या कहा इसने, one head and one plan for each action. हर काम के लिए एक बॉस होना चाहिए और एक प्लानिंग, प्लानिंग भी एक ही होनी चाहिए। आप छत्तीस भांत की प्लानिंग मत बनाओ, योजनाएं बहुत सारी नहीं बनाओ, एक ही योजना बनाओ और उस पर अमल करो, ठीक है। इसने यूनिटी ऑफ डायरेक्शन की बातें कही। फिर इसने subordination of general interest with individual interest कहा। इसने क्या कहा कि जो कंपनी का इंटरेस्ट है वो पहले देखो और खुद की स्वार्थ को पीछे छोड़ दो। कंपनी के इंटरेस्ट को पहले देखो और खुद के स्वार्थ को पीछे छोड़ दो। ये इसने कहा व्यक्तिगत हित के साथ सामान्य हित की अधीनता, सामान्य हित को भाड़ में जाने दो, मतलब सामान्य हित की सोचो और व्यक्ति हित को हटा दो। व्यक्तिगत हित कभी पूरे नहीं होते, हर इंसान अलग कुछ सोचता है, हर किसी के सारे उद्देश्य पूरे नहीं होते, तो आप वो काम करो जो पूरी इंडस्ट्री के लिए अच्छा है। सातवां, रिम्यूनरेशन ऑफ पर्सनल। जितनी भी लेबर आपके यहाँ पे है, जितने भी कर्मी आपके यहाँ पे है, उनको समय पे और संतोषजनक वेतन दो। इतना वेतन तो दो कि उनका जी राजी हो जाए। यूं नहीं है कि दस तारीख को वेतन मिलना था, अगली दस को दे रहे हो, काम अच्छा नहीं करेंगे वो। तो इसने क्या कहा कि जितने भी श्रमिक हैं आपके यहाँ पे, उनका उचित और संतोषजनक वेतन होना चाहिए।
आठवां काम इसने बताया सेंट्रलाइजेशन, यानी जो डिसीजन की ताकत है, डिसीजन किसी एक ही बंदे को लेने दो। अब मैं तुम लोगों के ऊपर डिसीजन छोड़ दूं ना तो भिंडी बाजार बना देते हो। मैं एक मिनट के लिए ग्रुप खोलती हूँ, इतने सारे मैसेजेस कर देते हो तुम Telegram पे। तो डिसीजन मेकिंग एक ही होना चाहिए, तभी डिसीजंस अच्छे लिए जाएंगे, ठीक है। तो इसको इसने क्या कहा कि जो निर्णय लेने की ताकत है वो किसी एक ही आदमी के पास होनी चाहिए। स्केलर चेन या हिरार्की होनी चाहिए। क्या मतलब? इसने कहा कि पदानुक्रम होना चाहिए, निम्न ऐसे रैंक होने चाहिए, भाई ये लो रैंक का बंदा है, फिर ये थोड़ा हाई रैंक का बंदा है, फिर उसके ऊपर वाला और हाई रैंक का, उसके ऊपर वाला और सुपीरियर, उसके ऊपर वाला और, और सुपीरियर, और जो नीचे वाला बंदा है वो इसको बॉस मानेगा, ये इसको बॉस मानेगा, ये इसको बॉस मानेगा और ये इसको बॉस मानेगा। काम ऐसे होना चाहिए, हर कोई बंदा अपने से ऊपर वाले रैंक को बॉस मान के उसकी रिस्पेक्ट करे और उसका अनुशासन तरीके से पालन करता रहे, ठीक है। क्लियर हो गई? इनकी बातें करते हैं सुमन, आपका कोई क्वेश्चन मैंने पढ़ लिया है, इसकी बातें करेंगे अभी। तो ये स्केलर चेन होती है। स्केलर चेन में क्या बताया कि श्रेष्ठ से निम्नतम रैंक तक का अधिकार की रेखा हर किसी को पता होना चाहिए। लो रैंक वाले को पता होना चाहिए मेरा अधिकार क्या है, हाई रैंक वाले को पता होना चाहिए मेरा अधिकार क्या है, और हर कोई अपने अपने अधिकारों का पालन करे। दसवां इसने प्रिंसिपल बताया ऑर्डर। ऑर्डर यानी प्लेसमेंट, नौकरी किसको मिलेगी? जो एलिजिबल लोग होंगे, जो सच में योग्य लोग होंगे, उनको ही नौकरी देनी चाहिए। आप ऐसे ये मेरे चाचे का लड़का, ये मेरी बुआ का लड़का, ये मेरे मामे के ससुरा है, ऐसे है, ये है, वो, इस तरीके से नौकरी मत बांटो। जो सच में एलिजिबल हैं, जो सच में योग्य हैं, पात्र हैं, केवल उन्हीं को ही नौकरी दो। ग्यारहवां इसने सिद्धांत क्या दिया? इक्विटी का। इक्विटी का मतलब है सबसे न्यायपूर्ण बात करो, सबकी रिस्पेक्ट करो, सबके साथ फेयर ट्रीटमेंट करो, एक जैसा बर्ताव करो। यूं नहीं ये तो मेरा फेवरेट एम्प्लॉय है, मैं इसको तो दस रुपए फालतू दूंगा आपकी बार और तेरे काटूंगा, तू मुझसे भड़क रखता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आज जितने भी आपके श्रमिक हैं कंपनी में या देश के अंदर जितने भी लोग हैं, जितने भी प्रशासक हैं, सबके साथ उचित व्यवहार करो और सबका न्यायपूर्ण तरीके से, न्यायपूर्ण तरीके से व्यवहार करो, सबके साथ एक जैसा व्यवहार करो। स्टेबिलिटी ऑफ टेन्योर, जितने भी श्रमिक आपके यहाँ पे काम कर रहे हैं उनको लगना चाहिए कि भैया हमारी नौकरी पक्की है, तभी वो काम करेंगे। ऐसा नहीं है आज लगा दिए कल हटा दिए, परसों फिर लगा लिए नरसों फिर हटा दिए। ऐसा करोगे तो वो मन लगा के काम नहीं कर पाएंगे और इससे आपका प्रशासन खराब होगा, आपका काम खराब होगा। तो इसने कहा कार्यकाल की स्थिरता की सुरक्षा होनी चाहिए, उनके दिमाग में होना चाहिए कि चार साल का काम है, पांच साल का काम है, छह साल तो हमें यहाँ रखे ही रखेंगे। इस तरीके से उनका जो टेन्योर है वो फिक्स होना चाहिए। फिर इसने कहा इनिशिएटिव यानी एबिलिटी टू थिंक अफ्रेश, नए सिरे से सोचने की क्षमता आपके एडमिनिस्ट्रेशन में होनी चाहिए।
या हर किसी लेबर के अंदर, हर किसी मैनेजर के अंदर ये क्षमता होनी चाहिए कि इस चीज को और किस बेटर तरीके से कर सकते हैं, ये क्षमता हर किसी में होनी चाहिए। और चौदहवां इसने सिद्धांत दिया एस्पिरिट डी कॉर्पे, यानी हार्मनी एंड टीम स्पिरिट। सबके बीच में सद्भाव हो, जितने भी लोग आपकी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं सबके बीच में सद्भाव हो और सबके बीच में टीम की भावना हो कि मिलके काम करना है हमें, एक टीम की भावना हो। इसको ये चौदह सिद्धांत जो है वो इसने दिए और ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक बार फिर देख लो, काम बांट दो, जितना बड़ा पद उतना ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी, डिसिप्लिन होना चाहिए, एक काम के लिए एक बॉस होना चाहिए, ठीक है, हर एक्शन का एक प्लान होना चाहिए, एक योजना होनी चाहिए, खुद का इंटरेस्ट साइड रख दो, तरीके से सैलरी दो उनको समय पे, ठीक है, सेंट्रलाइजेशन, डिसीजन की ताकत किसी एक को ही दे दो, और पद की जो है एक सुपीरियर से लेके इंफीरियर को हर किसी को अपना अधिकार पता होना चाहिए। एलिजिबल लोग ही इस काम को करेंगे, मतलब किसी भी नौकरी के लिए केवल एलिजिबल लोगों को ही लगाओ, सबके साथ एक जैसा व्यवहार करो, उनकी नौकरी की अवधि में एक स्टेबिलिटी लेके आओ, और हर किसी के अंदर ये एबिलिटी होनी चाहिए कि नए-नए तरीके खोज सके, और सबके बीच में हार्मनी होनी चाहिए और सबके बीच में स्पिरिट होना चाहिए, टीम स्पिरिट होना चाहिए। ये चौदह थिंक, ये चौदह सिद्धांत जो है वो इसने दिया, ठीक है। अभी के लिए नीना ये इंपॉर्टेंट टॉपिक में ही कर रहे हैं और मैं अभी बना दूंगी अलग से एक चैप्टर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के नाम से, अभी तो इंपॉर्टेंट वीडियो में ही मिलेगी आपको। अब इसका अंतिम पड़ाव गैंग पैंक प्लैंक मॉडल, समझना बिल्कुल आसान सा है, बिल्कुल आसान सा है। अब देखो ये क्या दिखा रहा है, एक चेन तो इसने ये दिखा दी, ठीक है, एक चेन इसने ये दिखा दी, ये लो रैंक का बंदा है, ये थोड़ा सा हाई रैंक हुआ, ये और हाई हुआ, ये सबसे हाईएस्ट है। ऐसे ही यहाँ पे ये लो रैंक का बंदा है, ये फिर थोड़ा सा ऊपर रैंक का, ये और ऊपर रैंक का, और ये सबसे ऊंचा मतलब सबसे हाईएस्ट रैंक का बंदा है। अब आप यूं देखो यहाँ पे दो चेन चल रही है, है ना, यहाँ पे दो चेन चल रही है, और इन दोनों चेन के अंदर, इन दोनों चेन के अंदर सबसे ऊंची अथॉरिटी कौन है? सबसे ऊंची अथॉरिटी है ए। मतलब ए जो है इस वाली टीम का भी मैनेजर है, ए इस वाली टीम का भी मैनेजर है। अब मान लो यहां पे किसी डी नाम के बंदे को जी नाम के बंदे से बात करनी हो, डी नाम के बंदे को जी नाम के बंदे से बात करनी हो तो कैसे करेंगे? पहले वो सी को कहेगा, सी बी को कहेगा, बी ए को कहेगा, ए फिर ई को कहेगा, ई फॉर एफ को कहेगा, एफ फिर जी को कहेगा, तब जाके वो बात पहुंचेगी। तब तक सब कुछ लुट पिट लेगा, इतना समय लग जाएगा।
तो गैंग प्लैंक क्या कहता है कि एक प्लैंक बना लो, ठीक है। प्लैंक क्या होता है? एक फट्टा बना लो, ठीक है, एक फट्टा, एक प्लैंक बना लो कि यहाँ वाला बैठा बंदा डायरेक्ट इससे बात कर सके, यहाँ वाला बैठा बंदा डायरेक्ट इससे बात कर सके। इसको कहते हैं गैंग प्लैंक। कि इस डी को कहो कि तू ऐसे बात मत कर, इसको बात कर रहा है, फिर इससे कर रहा है, फिर इससे कर रहा है, वो उससे कर रहा है, वो इससे कर रहा है, ऐसे बात मत करो, ऐसे आपकी एफिशिएंसी, आपकी दक्षता कम हो जाएगी, आपकी निपुणता कम हो जाएगी। आप सीधा इससे बात कर लो। लेकिन ये कब करना है? जब आपके ऊपर का बॉस सी डी को ये परमिशन दे दे कि हाँ भाई तू जी से बात कर ले, और जी को एफ ये परमिशन दे दे कि हाँ तू डी की बात सुन ले। जब तक आपके ऊपर वाले बॉस इस चीज की परमिशन नहीं देते तब तक आपको डायरेक्ट बात करने का अधिकार नहीं है। ये बात किसने कही? ये बात फेयोल कह रहा है। इसी को ही गैंग प्लैंक मॉडल कहते हैं। कभी भी नहीं पूछा जाएगा कि गैंग प्लैंक मॉडल में क्या है, फिर भी मैंने आपको बता दिया। बस ये पूछा जा सकता है गैंग प्लैंक मॉडल किसने दिया है? हेनरी फेयोल ने दिया है, ठीक है। तो देख लो ये क्या कह रहा है कि आप लोग इसको एक और नाम से जानते हैं, नीड फॉर लेवल जंपिंग। क्या कहते हैं? नीड फॉर लेवल जंपिंग, मतलब कि आप ये सारे लेवल्स छोड़ के, आप ये सारे लेवल्स छोड़ के डायरेक्ट यहाँ पे जंप कर जाओ, नीड फॉर लेवल जंपिंग, ठीक है। कि बाईपास कर दो पूरी लाइन को, पूरी हिरार्की को बाईपास कर दो और सीधा डिसीजन ले लो सामने वाले से बात करने का। लेकिन ये काम आप कब करोगे? जब आपका इमीडिएट सुपीरियर, जब आपका इमीडिएट यानी तत्काल श्रेष्ठ, डी का तत्काल श्रेष्ठ कौन है? सी। जी का तत्काल श्रेष्ठ कौन है? एफ। यानी इनके जस्ट ऊपर वाली जो अथॉरिटी है वो आपको आपस में बात करने की परमिशन दे, तभी आप ये पूरी हिरार्की को जंप कर दो, अदरवाइज आपको पूरा लाइन वाइज ही बात करना पड़ेगा। इसको कहते हैं गैंग प्लैंक मॉडल। बताइए समझ आया नहीं आया गैंग प्लैंक मॉडल क्या है? और फिर हम क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे हैं, ठीक है, क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर रहे हैं, जल्दी से आंसर आप लोगों को देने हैं कि एमसीक्यू कैसे पूछे जा सकते हैं। किसी को कुछ पूछना पूछ लीजिए, जल्दी से मैसेज कर दीजिए मुझे, फिर क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। कोई बात नहीं, एमए की डिग्री आने में टाइम, एमए हो तो गई ना, डिग्री आने में टाइम लग रहा है, कोई बात नहीं, हो तो गई एमए। जल्दी से मैसेज कर दीजिए मुझे, मतलब कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए, और फिर हम प्रैक्टिस कर रहे हैं क्वेश्चंस की, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये है, मैं साथ साथ बताती चलूंगी, आपको भी अपने मन में सोच लेना आंसर और जल्दी से मुझे आंसर दे दोगे। Which of the following is not a principle by Henri Fayol? इनमें से कौन सा प्रिंसिपल हेनरी फेयोल का नहीं है? डिवीजन ऑफ वर्क, यानी इंसानों को अलग अलग काम बांट दो, ये इसका था, ठीक है, ये इसका था। एक तो ये डिवीजन ऑफ वर्क।
डिसिप्लिन की बातें भी ये कह रहा है कि हर किसी को अपनी आचार संहिता का पालन करना चाहिए। फिर यूनिटी ऑफ कमांड की भी इसने बातें की कि एक काम के लिए एक ही बॉस होना चाहिए, है ना। लेकिन इसने कहीं भी हार्मनी नोट डिस्कॉर्ड की बात नहीं की, ये प्रिंसिपल इसने नहीं दिया। इसमें यही पूछा गया कि कौन सा प्रिंसिपल हेनरी फेयोल ने नहीं दिया, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, बी, हेनरी फेयोल ने हार्मनी नॉट डिस्कॉर्ड का प्रिंसिपल नहीं दिया। अगला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे ये है कि dash means every employ should get order from one superior only. किसका मतलब होता है कि प्रत्येक कर्मचारी को एक वरिष्ठ से ही आदेश प्राप्त होना चाहिए? इसमें से किस बात का मतलब ये होता है कि प्रत्येक कर्मचारी को एक वरिष्ठ से ही आदेश प्राप्त होना चाहिए? ऑर्डर का मतलब क्या था? ऑर्डर का मतलब प्लेसमेंट, कि केवल एलिजिबल लोगों को ही, केवल, केवल एलिजिबल लोगों को ही नौकरी पे रखा जाएगा, ठीक है। अब ये है अहमद जैसा है, अपने को करना पड़ेगा कि केवल एलिजिबल लोगों को ही रखा जाएगा, ये बात नहीं है। उसके बाद सेंट्रलाइजेशन, सेंट्रलाइजेशन का मतलब एक ही आदमी को डिसीजन लेने दो, इसका मतलब ये भी नहीं है। यूनिटी ऑफ कमांड यानी कि एक काम का एक बॉस, है ना, एक काम का, ये भी इसका मतलब नहीं है। यूनिटी ऑफ डायरेक्शन के अंदर क्या हो रहा था, आप डायरेक्ट कर रहे हो, आप डायरेक्ट कर रहे हो, आप डायरेक्शन दे रहे हो कि किस तरीके से आपको काम करना है। जो हायर अथॉरिटी है वो नीचे से नीचे वाली अथॉरिटी को आदेश देगी, यानी एक वरिष्ठ से ही आपको आदेश प्राप्त होगा। इसका आंसर भी क्या आ गया, इसका आंसर भी आ गया बी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है, किसने कहा कि द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन जो बुक है वो बुद्धि की खान है, माइन ऑफ विजडम है। किसने ये बात कही? किसने ये बात कही कि जो स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है वो माइन ऑफ विजडम है, वो बुद्धि की खान है? किसने ये बात कही? वुड्रो विल्सन ने, हेनरी फेयोल ने, हेनरी ब्रैगडन ने या लुइस ब्राउनलो ने? तो ये बात कही थी हेनरी ब्रैगडन ने। किसने कही? हेनरी ब्रैगडन ने ये बात कही थी। इसके बाद अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि which of the following book is not written by Woodrow Wilson. इनमें से कौन सी ऐसी बुक है जो वुड्रो विल्सन ने नहीं लिखी? द स्टेट लिखी थी, डिवीजन एंड रीयूनियन लिखी थी, an old master and other political essay ये भी लिखी थी। तो आंसर क्या आ जाएगा? नन ऑफ द अबव। इनमें से ऐसी कोई भी बुक नहीं है जो इसने नहीं लिखी। ये तीनों ही बुक जो है वो इसने लिखी है, ठीक है, जो तीनों ही बुक है वो इसमें लिखी है। इसके बाद आगे अगला क्वेश्चन है, which of the following activity is not mentioned by Fayol in management. इनमें से कौन सी ऐसी एक्टिविटी थी, एक्टिविटी छह एक्टिविटी बताई, आपको बताना है कौन सी ऐसी एक्टिविटी थी जो फेयोल ने नहीं बताई। टेक्निकल एक्टिविटी बताई थी, आपको आपका गोल पता होना चाहिए, आपको प्रोडक्शन पता होना चाहिए, ठीक है। फिर सिक्योरिटी, आपको आपकी जिंदगी की, लाइफ की और सामान की सिक्योरिटी करनी पड़ेगी। मैनेजीरियल, जितनी भी एक्टिविटी है उन सबका मैनेजमेंट करो। ये तीनों ही बताई थी, इसका आंसर भी क्या हो जाएगा? नन ऑफ द अबव। ऐसी कोई भी एक्टिविटी नहीं है जो फेयोल ने ना बताई हो, ठीक है, ऐसी कोई भी एक्टिविटी नहीं है जो फेयोल ने ना बताई हो।
इसके बाद अगला क्वेश्चन क्या कहता है, बस ये कुछ क्वेश्चंस मैंने बनाए थे अभी, क्योंकि अभी टॉपिक ज्यादा नहीं है तो क्वेश्चन कम बनेंगे, जैसे जैसे टॉपिक ऐड होते रहेंगे क्वेश्चंस बढ़ते रहेंगे। ये एक आइडिया देने के लिए कि भाई हाँ इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाएंगे पबेट के। ठीक है, तो क्लास को मैं यही विराम दे रही हूँ। दो थिंकर हमारे हो गए हैं, नोट्स आपको मिल जाएंगे इंग्लिश हिंदी दोनों में, और इस तरीके से अपनी ये क्लास रहने वाली है। पहले से पैटर्न समझ पसंद आया स्लाइड वाला या दिक्कत है बता दीजिए जल्दी से रिव्यू। वो कहता है ना पब्लिक ओपिनियन ले लेनी चाहिए, तो बता दो मुझे भी तुम्हारी पब्लिक ओपिनियन क्या है, जल्दी से बता देंगे। समझ आया तुम्हें? यस, फिफ्थ का डी, फोर्थ का भी डी। और हफ्ते में दो दिन हम रिवीजन के रख रहे हैं, जिसके अंदर जो पीछे हो चुका अपना वो रिवाइज करेंगे और जितना चलता रहेगा ये भी रिवाइज करेंगे एमसीक्यू के माध्यम से। पढ़ लिया सुमन, मैं आपको मैसेज कर दूंगी व्हाट्सएप पे। ठीक है, तो मिलते हैं कल इस वक्त फिर से नए थिंकर्स के साथ। So thank you so much, take care, bye bye. Okay Uma.